हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए आज पढ़ते हैं थॉमस एल्वा एडिसन के बारे में और जानकारी लेते हैं कुछ साइंस की अपनी Hindi की कक्षा में। तो हमारे पाठ का नाम भी है थॉमस एल्वा एडिसन। तो बच्चों, सबसे पहले हम पाठ का संक्षिप्त परिचय जान लेते हैं। इस पाठ में महान वैज्ञानिक थॉमस एल्वा एडिसन के बचपन और आविष्कारों के विषय में रोचक जानकारी दी गई है। तो बेहद ही रोचक होने वाला है ये पाठ। तो चलिए देर नहीं करते हैं, सबसे पहले कठिन शब्द जान लेते हैं जो इस पाठ में आएँगे। वे शब्द हैं वैज्ञानिक, आविष्कार, तीक्ष्ण, स्मरण, परीक्षण, प्रोत्साहित, देहांत और प्रकाशमान। अब एक एक करके हम इन शब्दों को पाठों में पढ़ेंगे इस पाठ में और उनका अर्थ भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का युग विज्ञान का युग है। आप जानते हैं आज चारों तरफ हमारे सामने जो भी चीज़ें हैं वो सब विज्ञान की देन है। विज्ञान ने मनुष्य के जीवन को सुगम एवं सरल बना दिया है। विज्ञान का योगदान मनुष्य के जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में है। योगदान यानी देने वाली देन. रेल, तार, मोटर कार, बिजली, रेडियो, टेलीफोन, टेलीविजन, वायुयान, computer, fax, camera, mobile phone, x ray, सूक्ष्मदर्शी, दूरदर्शी और न जाने कितनी अनगिनत वस्तुएं हमारे जीवन का मुख्य अंग बन गई हैं। अमेरिका में एक ऐसा भी वैज्ञानिक हुआ, वैज्ञानिक यानी कि वो विज्ञान की दुनिया में अद्भुत चमत्कार करते हैं। ऐसा वैज्ञानिक हुआ जिसने विज्ञान के नियमों का सबसे अधिक उपयोग किया। उस वैज्ञानिक का नाम था एडिसन। उसने मानव जीवन को सुखी बनाने के लिए अनेक आविष्कार किए। एडिसन का पूरा नाम थॉमस एल्वा एडिसन था। उनका जन्म अमेरिका के मिलान नामक स्थान पर 11 फरवरी अठारह को हुआ था। उसके पिता सैमुअल एडिसन सेना में नौकरी करते थे। एडिसन की माता का नाम लेसी इलियट था। वह एक विद्यालय में अध्यापिका थी। बालक एडिसन का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता था, परंतु उसकी बुद्धि तीक्ष्ण, तीक्ष्ण यानी कि बेहद तेज, और स्मरण शक्ति यानी कि याद करने की शक्ति अद्भुत थी। अर्थात वो सेहत से बहुत अच्छे नहीं थे, लेकिन बुद्धिशाली बहुत थे। उनकी बुद्धि बहुत तेज थी और वो चीज़ों को बहुत अच्छे से जल्दी याद कर लेते थे। वे बचपन से ही नए नए विचारों में उलझा रहता था। एडिसन को जेब खर्च के लिए जो पैसे मिलते उनसे वह विज्ञान की चीज़ें खरीद लेता। घर में ही विज्ञान के नए नए परीक्षण करता, परीक्षण यानी कि प्रयोग करता।
अर्थात उनका मन बेचैन रहता था नई नई चीज़ों की खोज के लिए। उसकी माता उसे सदा प्रोत्साहित करती। एडिसन जब 12 वर्ष का हुआ तो अधिक पैसे कमाने के लिए उसने रेलगाड़ी में समाचार पत्र बेचने शुरू कर दिए। रास्ते में समय का सदुपयोग करने के लिए उसने रेलगाड़ी में ही एक छोटी सी प्रयोगशाला बना ली। एक बार प्रयोगशाला में परीक्षण करते समय रेलगाड़ी के डिब्बे में आग लग गई। क्रोध में गार्ड ने एडिसन की कनपट्टी पे एक जोरदार घुसा मार दिया। इससे एडिसन कुछ बहरा हो गया, अर्थात उनको सुनने में दिक्कत हो गई। किंतु उसने विज्ञान के परीक्षण करना नहीं छोड़ा। एडिसन को परीक्षण के लिए और अधिक धन की आवश्यकता हुई, आवश्यकता यानी कि ज़रूरत हुई। अतः वह कुछ दिनों के लिए न्यूयॉर्क चला गया। वहाँ उसने एक कंपनी में नौकरी कर ली। एक दिन कंपनी की मशीन चलते चलते अचानक रुक गई। कंपनी का सारा कारोबार ठप हो गया। मैनेजर ने कई कारीगरों को बुलाया, किंतु कोई भी मशीन को ठीक ना कर सका। एडिसन ने मशीन ठीक करने के लिए अनुमति मांगी, यानी कि उसने आज्ञा मांगी। एडिसन ने कहा कि क्या मैं इस मशीन को देख सकता हूँ, क्या पता मैं ठीक कर लूँ? तो उसने इसके लिए अनुमति मांगी। एडिसन ने अपनी कुशल कारीगरी से मशीन को तुरंत ठीक कर दिया। इस पर उसे सब कारीगरों का मुखिया बना दिया गया। उसका मासिक वेतन 300 डॉलर हो गया। थोड़े दिनों बाद एडिसन ने संकेत भेजने की एक ऐसी मशीन बनाई जिसके लिए उसे चालीस हजार डॉलर की रकम पुरस्कार में मिली। इस प्रकार उसकी आर्थिक समस्या हल हो गई, अर्थात धन संबंधी परेशानी। अब उसकी धन संबंधी परेशानी बिल्कुल दूर हो गई थी, क्योंकि उसकी कमाई अब ज़्यादा हो गई थी और उसको पुरस्कार भी मिल गया था। अब वह निश्चिंत होकर अपने प्रयोगों में लग गया। अब वो इतना कमाते नहीं थे, बस क्या करते थे, अपने प्रयोगों में लगे रहते थे। एडिसन ने अपनी प्रयोगशाला स्थापित कर ली और एक के बाद एक नए आविष्कार करने लगा। वह 20-20 घंटे काम करता था। बाद में एडिसन ने मैंगलो पार्क में एक बहुत बड़ा कारखाना खोला। वह नित्य, नित्य यानी कि रोज, वह नित्य नए यंत्र बनाने लगा। लोग उसे मैंगलो पार्क का जादूगर कहते थे। एडिसन में एक गुण यह भी था कि वह अपने कर्मचारियों से मित्रों जैसा व्यवहार करता था, अर्थात दोस्ताना व्यवहार, अर्थात वो सबको अपने जैसा समझता था। अपने जीवन के अंतिम दिन तक वह परिश्रम पूर्वक अपने कार्य में लगा रहा। रबड़ के पौधों की खोज के लिए उसने 80 वर्ष की आयु में वनस्पति शास्त्र का अध्ययन किया, यानी कि उसने इसमें महारत हासिल कर दी थी।
अंत में उसने अपने अथक परिश्रम से अमेरिका में ही पाया जाने वाला एक ऐसा पौधा खोज निकाला जिससे रबड़ तैयार हो सके। एडिसन ने सन 1877 में फोनोग्राफ बनाकर संसार को चकित कर दिया। अमेरिका के राष्ट्रपति ने इस कार्य के लिए राष्ट्रपति भवन में उसका सम्मान किया। आज का ग्रामोफोन इसी का सुधरा हुआ रूप है। समय के साथ साथ ग्रामोफोन में और भी सुधार हुए हैं। आज के टेप रिकॉर्डर, सीडी प्लेयर तथा डीवीडी प्लेयर पुराने समय के ग्रामोफोन के सिद्धांत पर ही कार्य करते हैं। वर्ष अठारह में एडिसन ने बिजली के बल्ब का आविष्कार किया। चारों तरफ़ जो बिजली है, चमक रही है, वो एडिसन की ही देन है। एडिसन की प्रमुख खोजें यही नहीं रुकी। उसने स्वयं तार लिखने के एक ऐसे यंत्र की खोज की जो एक मिनट में तार द्वारा तीन हज़ार शब्द अपने आप लिख लेती है। इस मशीन को टेलीप्रिंटर के नाम से जाना जाता है। यद्यपि यद्यपि के अर्थ होता है यदि यद्यपि टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था, परंतु उससे स्पष्ट सुनाई नहीं देता था। स्पष्ट यानी कि बहुत अच्छे से नहीं सुनाई देता था। एडिसन ने इस यंत्र में बहुत सुधार किए। चौरासी वर्ष की आयु में सन 1931 में इस महान वैज्ञानिक का देहांत हो गया, अर्थात इनकी मृत्यु हो गई। यद्यपि एडिसन की जीवन ज्योति बुझ गई, तथापि उसके द्वारा दिया गया बिजली के बल्ब का आविष्कार आज भी समस्त संसार को प्रकाशमान कर रहा है। तो देखा एडिसन ने कैसे पेड़ पौधों का अध्ययन किया, वनस्पति शास्त्र में महारत हासिल करी और हमें कई देने दी, जिसमें से बिजली का आविष्कार एक अहम then है, जिसके कारण आज हम उजाले में, रात को जब अंधेरा हो जाता है तब उजाले में अपना काम कर लेते हैं। वरना अगर बिजली नहीं होती, बल्ब का आविष्कार नहीं होता, तो हमारे लिए करना संभव नहीं था। तो बच्चों, आप जान गए एडिसन कौन थे, उनके आविष्कारों के बारे में आपने इस पाठ में पढ़ा। आप भी उनकी इस कहानी से प्रेरणा लीजिए और जीवन में अथक परिश्रम कीजिए। परिश्रम की कोई उम्र नहीं होती, क्योंकि एडिसन तो अपने अंतिम समय तक परिश्रम में लगे रहे और लोगों के लिए कार्य करते रहे। तो उम्मीद है इस पाठ से मिलने वाली शिक्षा को आप भी अपने जीवन में ज़रूर अपनाएँगे। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।